हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with RONIT. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों ये जो मैं वीडियो लेकर के आज आपके सामने आ रहा हूँ ये internship से रिलेटेड वीडियो होगा। साथियों ये वीडियो उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा जो अभी LLB कर रहे हैं, मीन्स कि वो इंटीग्रेटेड कोर्स कर रहे हो, 5 ईयर LLB कर रहे हो या 3 ईयर LLB कर रहे हो, ये उनके लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों इसमें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि आप अपने LLB के दरमियान जब आप LLB कर रहे हैं उस टाइम आप कहाँ कहाँ internship कर सकते हैं। दोस्तों बड़ी समस्या होती है आपको ये सर्च करने में कि मैं किस किस जगह पे internship कर सकता हूँ और किस किस के अंडर में internship कर सकता हूँ। दोस्तों जब LAW STUDENT आप होते हैं तो आपको इन सभी चीज़ों के बारे में पता होता नहीं है कि आपको internship करना होता है। यदि internship करना होता है तो कहाँ करना होता है और कहाँ करना होता है तो किसके अंडर गाइडेंस में internship करना होता है। क्या हमें ऑनरेबल जस्टिस के अंडर में internship करना होता है कि हमें advocate साहब के अंडर में internship करना होता है या किसी रजिस्ट्रार जनरल के अंडर में internship करना होता है। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम सारी चीज़ों को बताएँगे कि आपको कहाँ internship करना होता है और आपको ड्यूरेशन भी बताएँगे कि आपको कहाँ पर कितने दिनों का internship कराया जाता है। साथ साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि internship के बाद आपको कैसा सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इन सारी चीज़ों के बारे में दोस्तों हम इस वीडियो में बात करेंगे और मैं यहाँ पे शो भी करूँगा कि मैंने, मैं खुद कहाँ कहाँ internship किया हूँ, वो सारी जगह आपको शो करने वाला हूँ। तो दोस्तों बिना देर किए हम इसको स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका जो दोस्तों आप allahabad high court में अगर इलाहाबाद से आप बिलोंग कर रहे हैं या इधर उधर कहीं से आप बिलोंग कर रहे हैं, मीन्स कि यूपी में कहीं से बिलोंग कर रहे हैं, तो आपके लिए एक अच्छी OPPORTUNITY है कि आप allahabad high court में भी internship कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे काफ़ी लोगों के अंडर में internship करवाया जा सकता है, जैसे कि आप advocate जनरल के अंडर में internship कर सकते हैं, एडिशनल advocate जनरल के अंडर में internship कर सकते हैं, आप यहाँ तक कि स्टैंडिंग काउंसिल के अंडर में भी internship कर सकते हैं। मीन्स कि तमाम अपॉर्चुनिटीज़ है जहाँ पे आप internship कर सकते हैं इलाहाबाद में अगर हम बात करें तो। साथियों एक और OPPORTUNITY हम आपको allahabad high court के बारे में बताना चाहते हैं। यहाँ पे मीडिएशन एंड कॉन्सिलिएशन सेंटर है, उसमें भी आप ऑनरेबल जस्टिस के अंडर में आप internship कर सकते हैं। बात करते हैं साथियों internship in nalsa के बारे में, मीन्स कि नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी में भी आप एप्लीकेशन दे करके आप internship कर सकते हैं। साथियों फिर हम बात करते हैं CAT की, जो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल होता है, आप ट्रिब्यूनल में भी internship कर सकते हैं। अगर आप प्रयागराज आकर के internship करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी आप internship कर सकते हैं और काफ़ी बच्चों के द्वारा यहाँ पे internship किया गया है और मैंने भी internship यहाँ पे किया है। अभी मैं आपको सर्टिफिकेट भी शो करूँगा कि किस ड्यूरेशन से लेकर के किस ड्यूरेशन के अंडर में मैंने internship किया है और वहाँ पे internship में हमको सीखने को क्या मिलता है। साथ साथ दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे डियालसा डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी में भी आप चाहें तो internship कर सकते हैं। और दोस्तों मैं यूपी की बात करूं तो आप सालसा में भी कर सकते हैं, मीन्स कि स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी में भी आप internship को कर सकते हैं। और अगर मैं आपको बताऊं अगर internship आपको करना है तो एनजीटी में भी आप मीन्स कि नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल में भी आप जा करके internship कर सकते हैं। और मैं आपको बताऊं तो आप जाके डीआरटी में भी internship कर सकते हैं, जिसको कि हम लोग डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल कहते हैं, वहाँ पे भी आपको internship कराया जाता है।
साथियों, इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि क्या काफ़ी एन जो होते हैं वो भी अपना internship कंडक्ट करवाते हैं, लेकिन जो एनजीओ होते हैं कभी कभार आपसे कुछ चार्ज भी करते हैं। और ये जो सोसाइटी है जैसे कि कैट हो गया, डियालसा हो गया, नालसा हो गया, सालसा हो गया, allahabad high court हो गया, ये आपसे किसी भी प्रकार का कोई आपके ऊपर चार्ज नहीं करता, मीन्स कि एक भी पैसा आपसे नहीं लेता है। और जो आपके पास इंपॉर्टेंट है वो एडवोकेट के, किसी भी एडवोकेट के अंडर में आप internship कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रही internship की पूरी जानकारी। अब मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस किस अथॉरिटी के अंडर में आप internship कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को ज्वाइन करिएगा जो कि लॉ विथ RONIT के नाम से है। दोस्तों अगर आपको लगता है कि इस टाइप की जानकारी आपके पास होनी चाहिए और आपको सर्टिफिकेट देखना है तो आप इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे जो कि लॉ विथ RONIT के नाम से है। ये लॉ विथ RONIT के नाम से चैनल है, आप इसको ज्वाइन कर लेंगे तो यहाँ पे ये सर्टिफिकेट का पीडीएफ आपको मिल जाएगा और देख सकते हैं कि किस किस प्रकार के सर्टिफिकेट आपको इशू किए जाते हैं। तो दोस्तों जब मैं internship कर रहा था, जब मैं LL.B प्रोग्राम में अपने था, तो मैंने internship किया था डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी में, और ये डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी के द्वारा ये सर्टिफिकेट अवार्ड किया गया। दोस्तों यही हमको अवार्ड किया जाता है जब हमारा internship कंप्लीट हो जाता है, जब हम recommendation letter लेकर के जाते हैं अपने कॉलेज के, या तो एचओडी से साइन करवा करके, या तो प्रिंसिपल से साइन करवा के, या डीन से साइन करवा करके जब हम रेफ़र करा करके लेके जाते हैं और हम वहाँ पे लगाते हैं कि हाँ साहब हमको यहाँ पे internship करना है, तो internship ख़त्म होने के बाद आप सात दिन का internship कर सकते हैं। ड्यूरेशन मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आप सात दिन का internship कर सकते हैं, चौदह दिन का internship कर सकते हैं और इक्कीस दिन का internship कर सकते हैं। मीन्स कि ये तीन ड्यूरेशन है होता है, इसी तीन ड्यूरेशन में आप internship अपना पूरा कंप्लीट कर सकते हैं। या तो आप सात दिन का internship करिए अगर आपके पास शॉर्ट पीरियड है, या तो आप चौदह दिन का internship करिए आपके पास अगर टाइम है, और अगर आप समर वेकेशन में आ रहे हैं या विंटर वेकेशन में आ रहे हैं तो आप इक्कीस दिन का भी internship कर सकते हैं, जो कि allahabad high court में भी इक्कीस दिन का, जो कि एडवोकेट साहब लोग होते हैं वो 21 दिन का भी internship आपको करवाते हैं। तो दोस्तों इस टाइप के वीडियो को आप ज़रूर वॉच करिए क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए ये सर्टिफिकेट है मेरे नाम से, RONIT KUMAR CHAURASIYA। ठीक, अब मैं कर ये कब मैंने किया था, जब मैं सिक्स सेमेस्टर में था LL.B में, मीन्स कि 2020 में मैंने ये 21 दिन का मैंने internship किया था। दोस्तों जब मैं डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी में internship कर रहा था तो मेरे को काफ़ी जगह यहाँ पे एक हमको स्लिप बना करके दे दिया गया था, मीन्स कि एक स्लिप था, उसी स्लिप के अकॉर्डिंग हमको वहाँ पे जाना पड़ता था। जैसे कि किसी किसी दिन हमको मीडिएशन एंड कॉन्सिलिएशन सेंटर जाना पड़ता था, किसी किसी दिन हमको यहाँ पे सेंट्रल जेल में हमको विजिट करने जाना पड़ता था, किसी दिन हमको नारी निकेतन में जाना पड़ता था, किसी किसी दिन जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड में हमको जाना पड़ता था। तो इन तमाम जगहों को हमको क्या किया जा रहा था, जब हम डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी में जब हम internship कर रहे थे तो वो सारी चीज़ों को हमको दिखाया गया था। उसके बाद से हमको वहाँ पे भेजा गया था, हम जा करके खुद ऑब्जर्व करते थे कि हाँ ये internship कैसे होता है। Internship के दरमियान हमको काफ़ी चीज़ों को सीखने को हमको वहाँ पे opportunity क्रिएट होती है और वहाँ पे हम लॉट्स ऑफ चीज़ों को हम लोग सीखते हैं। और लास्ट में हमको क्या किया जाता है, एक उसी अथॉरिटी के द्वारा हमको एक सिग्नेचर करके एक हमको सर्टिफिकेट भी यहाँ पे अवार्ड कर दिया जाता है।
साथियों, ये जो हमारा internship था ये पूरा टोटल 21 दिन का था, क्योंकि मैंने ये जो internship था ये विंटर वेकेशन में किया था और आप लोगों को पता है कि अब समर वेकेशन आने वाला है। अब आप लोगों के पास OPPORTUNITY है, जो 5 ईयर लॉ कर रहा है, जो as well as 3 year law कर रहा है, दोनों लोगों के लिए internship की OPPORTUNITY होती है। और इससे करने से क्या होता है, आपका जो नॉलेज होता है वो नॉलेज इन्हांस होता है। इसमें आपके अंदर की जो खूबसूरती होती है और साथ-साथ आपका जो सीवी होता है, जिसको हम लोग करिकुलम वीटा कहते हैं, ये भी आपका धीरे-धीरे बाय the timing मजबूत होता जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपने वो देख लिया। अब मैं आपको जो advocate साहब के अंडर में करने के लिए बता रहा था, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए, मैंने एडिशनल advocate जनरल यूपी के अंडर में मैंने internship किया था और सर के अंडर में मैं दो-दो बार internship किया था। ये एडिशनल advocate जनरल हैं यूपी के allahabad high court के सर विनोद कांत साहब, इन्हीं के अंडर में मैंने internship किया था। अब देख लीजिए internship का ये मेरा सर्टिफिकेट है और ये 2018 में मैंने internship किया था। दोस्तों ये जब मैं कर रहा था तो ये वो समर, समर सीजन चल रहा था और उसी समर सीजन में मैंने यहाँ पे 21 दिन का internship किया। दोस्तों इस internship में ये सीखने को मिला कि आप कोर्ट में विजिट करेंगे और देखेंगे कि प्रोसीडिंग किस प्रकार से हो रही है, हियरिंग किस तरह से कोर्ट में चल रहा है, इन सारी चीज़ों को देखने को आपको मिलता है। साथ ही साथ आपको लार्ज नंबर ऑफ OPPORTUNITY मिलती है केस के फाइल को ऑब्जर्व करने के लिए, तो सारी चीज़ों को आपको वहाँ पे मिलेगा। और लास्ट में आपसे क्या कराया जाता है, आपसे एक असाइनमेंट लिया जाता है कि हाँ आपने इतना दिन अगर कोर्ट गए तो आपने क्या ऑब्जर्व किया, तो जो आप ऑब्जर्व करेंगे उसके बिहाफ पे आप अपना जो है मटेरियल कलेक्ट करके और वहाँ पे आप ले जाएँगे, सिग्नेचर करवाएँगे। मीन्स की तमाम फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, वो सारी फॉर्मेलिटीज़ के बाद आपको क्या किया जाएगा, एक सर्टिफिकेट ऐसे ही अवार्ड किया जाएगा। तो देखिए ये सर्टिफिकेट भी हमको अवार्ड कर दिया गया है, ठीक। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं साथियों, तो देखिए ये मैंने किया था allahabad high court के अंडर में internship किया था। और ये किसके अंडर में किया था, तो दोस्तों मैंने आपको बताया है ना कि allahabad high court में मीडिएशन एंड कॉन्सिलिएशन सेंटर है, उसी मीडिएशन एंड कॉन्सिलिएशन सेंटर में मैंने ये internship किया था। दोस्तों इसका जो अवधि होता है internship करने का, ये 7 दिन का अवधि होता है और ये 7 दिन के लिए आपको यहाँ पे internship करवाया गया था। मीन्स कि मई से जून 2019 में मैंने 7 दिन का internship किया था। और दोस्तों इसमें बताया जाता है जो भी हमारे CPC के प्रोविज़न होते हैं, जो कि सेक्शन नंबर 89 से डील करते हैं, मीन्स कि outside settlement of the court के बारे में बात करता है, जिसमें मीडिएशन कॉन्सिलिएशन एडीआर का मैकेनिज्म जो फॉलो होता है उसी पे ये बेस्ड होता है internship, और उसी के बारे में हमको पूरी गाइडलाइन दिखाई जाती है। और सबसे बड़ी चीज़ हमको यहाँ पे सीखने को मिलता है कि किस प्रकार से मीडिएशन कराया जाता है लोगों का, क्या फैमिली मैटर का मीडिएशन होता है या क्या प्रॉपर्टी डिस्प्यूट का भी मीडिएशन होता है। तो जब आप यहाँ पे आएँगे, अगर internship करने आप आएँगे, तो ये सारी चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पे जानकारी दी जाएगी। और यहाँ पे बाकायदे यहाँ पे जो फैसिलिटी आपको मिलती है, बहुत अच्छी फैसिलिटी मिलती है आपको अंदर बैठा करके internship मीन्स की जो पार्टीज बैठी रहती है उस पार्टीज को आप क्या करते हैं, हियर करते हैं। तो ये उसका सर्टिफिकेट हो गया। साथ ही साथ मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा साथियों, ये कैट के बारे में जो अभी मैं बता रहा था, जिसको सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल की बात करते हैं। आप कोर्ट में तो internship कर ही सकते हैं, उसके साथ एज वेल एज आप ट्रिब्यूनल में भी internship कर सकते हैं। जैसे कि एनजीटी क्या है, एनजीटी आपका ट्रिब्यूनल है, आप उसमें भी कर सकते हैं। डीआरटी क्या है, डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल है, उसमें भी आप internship कर सकते हैं। ये कैट क्या है, जिसको मैं यहाँ पे कैट कैट कर रहा हूँ, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल है, यहाँ पे भी आप internship कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका जो पीठ है, मीन्स का जो इसका इस्टेब्लिश है, जो इसका बोर्ड है, ये एक प्रयागराज में है, तो मैंने इसमें भी internship किया था। दोस्तों इसमें भी आप चाहेंगे तो इक्कीस दिन का internship आप कर सकते हैं। इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा कि जो भी सेंट्रल लेवल के लोग होते हैं, जिनका भी मामला फंसता है, जिनका भी किसी भी प्रकार का डिस्प्यूट होता है, तो वो अपना बोर्ड में लेकर के आते हैं। मीन्स कि यहाँ पे ट्रिब्यूनल में लेकर के आते हैं। पहले उनके मामले को यहाँ पे हियर किया जाता है। यहाँ पे मेंबर्स होते हैं, जो ऑनरेबल्स मेंबर होते हैं, उन्हीं मेंबर लोगों के द्वारा यहाँ पे आपके मैटर को टेकअप किया जाता है और उनके द्वारा डील किया जाता है। तो इन प्रकार की सारी जानकारियों को आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है और आपको एक माहौल समझ में आता है कि हाँ, जस्ट लाइक अ कोर्ट में किस प्रकार से हियरिंग हो रहा है, किस तरह से आर्गूमेंट हो रहा है। जब आप मूट कोर्ट वगैरह करेंगे तो आपको उस समय इसका बड़ा रेलिवेंट मिलेगा। साथियों, इस वीडियो के साथ साथ मैं आपके लिए सोच रहा हूँ कि उसका भी वीडियो मैं लेकर के आऊँ। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगे तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मैं आपको सेमिनार के बारे में भी वीडियो लेकर के आऊँगा कि आपको कहाँ कहाँ सेमिनार करना चाहिए और कौन कौन सा सेमिनार करना चाहिए, कौन कौन सा कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करना चाहिए, आपको नेशनल सेमिनार अटेंड करना चाहिए या इंटरनेशनल सेमिनार अटेंड करना चाहिए या कॉन्फ्रेंसेस आपको अटेंड करना चाहिए, क्या क्या अटेंड करना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे साथियों। तो मैं आपके लिए वो वाला भी वीडियो बहुत ही जल्दी लेकर के आऊँगा कि आपके पास कौन कौन सी OPPORTUNITY होती है जहाँ पे आप कॉन्फ्रेंसेस वगैरह अटेंड कर सकते हैं। दोस्तों अभी मैंने दिखाया था कि मैंने साहब के अंडर में, मीन्स कि जो ये advocate साहब हैं, जो विनोद कांत साहब, इनके अंडर में मैंने दो दो internship किया था। तो ये internship जो मैंने ये सेकंड वाला internship किया था दोस्तों, वो फर्स्ट वाला internship मैंने 2018 में किया था, सेकंड internship इन्हीं के अंडर में उन्नीस में, 2019 में मैंने किया, जो कि 21 दिन का ये भी internship था। दोस्तों ड्यूरिंग internship आपके साथ बड़ा अच्छा माहौल रहता है और आपको काफ़ी चीज़ों को देखने को, ऑब्जर्व करने को करीब से मिलता है। जब आप कोर्ट में जाते हैं, सारी चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं, आप अपनी आंखों से देखते हैं, तो वहाँ पे एक अलग सा माहौल होता है। इसीलिए कॉलेज वाले जो फाइव ईयर होते हैं, जो five year law student LLB करते हैं, उनको तो ये मैंडेटरी होता है कि उनको internship करना ही करना होता है। लेकिन दोस्तों जो थ्री ईयर LLB कर रहे हैं, जो LLB ऑनर्स कंप्लीट कर रहे हैं अपना, उनके लिए इस टाइप का किसी भी प्रकार का मैंडेटरी नहीं होता है कि उनको internship करना होता है। तो दोस्तों मेरी यही रिकमेंडेशन रहेगी कि आपको भी internship करना चाहिए अगर आप लॉ फील्ड से जुड़े हैं, क्योंकि इससे करने से आपको नुकसान तो कुछ नहीं होता है, आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होता है। और वो जो भी फ़ायदा होता है साथियों इसमें, वो पॉजिटिवली आपको फ़ायदा होता है। और पॉजिटिवली फ़ायदा का मतलब आपके पास आपका सीवी मजबूत हो जाता है, पहली बात। दूसरी बात, आपको सीखने का मौका मिलता है। तीसरी बात आपको ये होता है कि आपको केस फाइल पढ़ने को ज़्यादा से ज़्यादा मिलता है। चौथी बात आपको ये होता है कि जो आपका जो किताब में आप पढ़ के जाते हैं, क्या आपको ऑब्जर्व करने का ये मौका मिलता है कि क्या जो हम बुक में पढ़ रहे हैं वो चीज़ कोर्ट में अप्लाई हो रहा है कि नहीं, अगर अप्लाई हो रहा है तो किस रेशियो में अप्लाई हो रहा है। इन तमाम चीज़ों को आप वहाँ पे क्या करते हैं, कोर्ट में जा कर के ऑब्जर्व करते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। दोस्तों इसी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। कोई भी लेटेस्ट अपडेट होता है इंटर्नशिप से रिलेटेड, सेमिनार से रिलेटेड, कॉन्फ्रेंसेस से रिलेटेड, वो सारे अपडेट मैं आपको इसी वीडियो में, इसी चैनल के माध्यम से मैं आपको देता रहूँगा। दोस्तों आप, आपको किसी भी प्रकार का रिकमेंडेशन लेटर के फॉर्मेट चाहिए या किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप हमारे इस चैनल पे आप हमको कमेंट करके बता सकते हैं, वो चीज़ें मैं आपको एज पॉसिबल मैं आपको प्रोवाइड करा सकता हूँ। धन्यवाद दोस्तों।